आज हमारे साथ हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर महासभा के अध्यक्ष R S Gautam जी। यह एक केंद्रीय शिक्षक भी हैं बौद्ध धर्म के। इनका स्वागत करते हैं। सर, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
Thank you. मैं आपका भी स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए आप हमें पूरा सहयोग देते रहेंगे।
धन्यवाद सर। सर, मेरा सवाल आपसे है कि कोई कहता है कि बौद्ध एक क्षत्रिय परिवार से थे और कोई कहता है एक चक्रीय सम्राट थे वो, तो ये क्या है? इसके बारे में आप हमें डिटेल में बता सकते हैं?
देखिए, सिद्धार्थ गौतम का जब जन्म हुआ, जन्म कहाँ है? लुम्बिनी वन में हुआ था। लुम्बिनी वन में जन्म के बाद जब राजा शुद्धोधन के यहाँ वापिस आए और उनके महल में खुशियाँ मनाई जा रही थी, उस समय राजा शुद्धोधन ने आठ ब्राह्मणों को बुलाया। आठ ब्राह्मणों ने, जिसमें से सात ब्राह्मणों ने कहा कि भाई यह तो एक गृहस्थ बनेगा और यह चक्रवर्ती सम्राट बनेगा। लेकिन उनमें एक नौजवान साथी भी थे जो कौंडिन्य नाम था जिनका, उन्होंने कहा नहीं, निश्चित रूप से ये बुद्ध बनेगा। तो अब सवाल उठता है कि ये क्या चक्रवर्ती सम्राट थे? अब भगवान बुद्ध, देखिए, कोई भी चक्रवर्ती सम्राट क्या होता है? चक्रवर्ती सम्राट होता है छोटे छोटे राज्य को अपने उसमें राज्य में मिला लेता है वो, और राज्य मिलाने के बाद चक्रवर्ती सम्राट होता है। लेकिन अगर भगवान बुद्ध अपने राज्य में रहते हुए अगर अपने शासन करते तो कुछ क्षेत्र का ही या एक मान लो एक भारत का ही चक्रवर्ती सम्राट बन सकते थे। लेकिन आज भगवान बुद्ध पूरे विश्व में चक्रवर्ती सम्राट है, क्योंकि उनके साम्राज्य जो बौद्ध धर्म का साम्राज्य है, जो समता का साम्राज्य है, न्याय का साम्राज्य है, स्वतंत्र का साम्राज्य है, आज पूरे संसार में फैला हुआ है। और इस वजह से कहा जा सकता है कि जो भगवान बुद्ध थे वो चक्रवर्ती सम्राट हैं।
तो सर, उनकी जो क्षत्रिय बनने की बात थी कि वो क्षत्रिय परिवार से हैं, ये कहाँ तक की झूठ है और ये कैसे फैल रही है?
नहीं, ये तो क्षत्रिय परिवार में थे, उस समय क्षत्रिय थे, जो उस समय का था, जो एक क्षत्रिय परिवार था उनका, क्षत्रिय परिवार के में ही ये राज करते थे। आज वो शेड्यूल कास्ट के अंदर आ गया है। ये तो एक वो उसके हिंदुओं की एक मानसिकता है, और जो उस समय क्षत्रिय थे वो आगे जो बौद्ध धर्म को मानने वाले थे ना, उनको इन्होंने डाउन किया है, उन्हें उनको दबाया है, और दबाने के बाद वो आज जो हैं शेड्यूल कास्ट बने हुए हैं, क्योंकि इन्होंने कभी हार नहीं मानी, इन्होंने कभी धर्म परिवर्तन नहीं किया। और ये ऐसे लोग हैं जो हमेशा बौद्ध धर्म को अपनाते नहीं। इनके बुजुर्ग भी बौद्ध थे और आज भी ये बौद्ध हैं। एक कहानी मैं बताता हूँ आगे बौद्ध कैसे थे। जैसे कि आज ये कहते हैं मंगलसूत्र है, महामंगलसूत्र का आपने देखा होगा, और टीवी पे मंगलसूत्र आता है। मंगलसूत्र क्या है? ये मंगलसूत्र नहीं, महामंगलसूत्र है। क्योंकि उस समय बौद्धों में जब बौद्ध धर्म पूरा भारत में प्रचलित था, उस समय जो संस्कार होता है, विवाह संस्कार होता है, शादी का संस्कार होता था, उस समय महामंगल सूत्र का पाठ किया जाता था। लेकिन उस समय बहुत से जो हिंदू राजा हो गए, और हिंदू राजाओं ने बौद्धों पर कत्लेआम शुरू कर दिया।
और कत्लेआम शुरू करने के बाद और यहाँ तक बैन लगा दिया, कोई भी बौद्ध धर्म बौद्ध विहार में जाता हुआ दिखा देगा उसको कत्लेआम कर दिया जाए या मार दिया जाए या उसको दंड दे दिया जाए। तो लोगों ने छुप करके वहाँ रहना स्वीकार किया और शादी के ब्याह में जो महामंगल सूत्र का पाठ किया जाता है वो उन्होंने बंद कर दिया और उसकी जगह में एक माला के रूप में, कंठी के रूप में उसको पहनना शुरू कर दिया। और आगे चल कर के यही महामंगल सूत्र जो टीवी के माध्यम से या के माध्यम से दिखाया जा रहा है उसको महा हटा करके मंगलसूत्र बना दिया और मंगलसूत्र की महिमा है वो दिखा दी, बाकी महिमा वो महामंगल सूत्र की ही है। ये महामंगल सूत्र है और इसकी महिमा भी बौद्ध धर्म के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण है।
तो ये मंगलसूत्र तो वैसे हिंदुओं में पहना जाता है, सबसे ज़्यादा महत्व भी दिया जाता है।
देखिए, एक एक बार गांधी जी से पूछा पत्रकारों ने कि गांधी जी क्या शंकराचार्य ने बौद्धों का विनाश कर दिया? तो गांधी जी ने उत्तर दिया नहीं, बौद्धों का विनाश नहीं किया, बौद्धों का सार लेकर के हिंदुओं को दे दिया है। हिंदुओं का अपना कुछ नहीं है और जितने भी ये त्यौहार संस्कार है ये सब बौद्धों के इन्होंने अपने कब्जे में कर लिया, रूप बदल के इनको कर दिया गया है। इस वजह से ये बौद्धों का ही है, इनका नहीं है।
तो हिंदुओं का कोई इतिहास नहीं रहा है।
नहीं, इतिहास उनका होगा अपना अलग है इतिहास। ये हिंदू अगर सही माने वो तो आर्य और श्रमण संस्कृति हो गई, आर्य और अनार्य। जो इस देश में रहने वाले लोग थे वो तो हम भारतवर्ष के थे और भारत जो तो एक कृषि प्रधान देश था पहले भी। एक सत प्रकाश में एक मैंने एक पाठ पढ़ा था जिसमें लिखा था जो आर्य लोग हैं जो बाहर से आए हैं ये पहाड़ों के उधर से आए, घोड़ों पर आए, ये हथियार करना थे जानते थे। इन्होंने भारतवर्ष के लोगों को दबा लिया है और दबाने के बाद इनको गुलाम बनाया और गुलाम बनाने के बाद इन पर सब तरह के प्रतिबंध लगा दिए, जिसमें प्रतिबंध यहाँ तक भी लगाए। अब जैसे कि मनुस्मृति लिखी गई, मनुस्मृति कब लिखी गई? ये मनुस्मृति लिखी गई जो चाणक्य सेनापति था वो सेनापति बृहद्रथ मौर्य के समय में सेनापति बन गया और बृहद्रथ मौर्य की हत्या करके खुद वो राजा बन गया और उस समय ये मनुस्मृति लिखवाई गई। और मनुस्मृति के कारण ही आज ये जो जो शुल्कास है, जो वर्ग है, जो अछूत है, उनके ऊपर हर तरह के बैन लगा दिए गए। और बैन को अगर किसी ने तोड़ा है तो बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने ही तोड़ा है इसको।
मैं मनुस्मृति के ऊपर एक क्वेश्चन आपसे करना चाहूँगी कि आपको क्या लगता है कि मनुस्मृति कहाँ तक सही है?
देखिए, मनुस्मृति हिंदू की अपना ग्रंथ है। हिंदुओं ने एक संविधान बनाया मनुस्मृति के नाम से, जिसमें हर तरह के बैन लगे, जिसमें एक ये ढोल गंवार सुंदरारी बहुत से इनके साहित्य है, जिसमें इनमें अछूतों के लिए या दूसरे उसके लिए, देखिए एक इसमें ब्राह्मणों में चार वर्ण बनाए जाते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मणों का काम क्या है? आपकी विद्या अध्ययन करना। क्षत्रियों का काम क्या है? लड़ना। और वैश्यों का काम क्या है? व्यापार करना। शूद्रों का काम क्या है? उनकी चारों की सेवा करना। ये इस तरह से है जैसे कि एक चार मंजिला इमारत है और इस इमारत में कोई दरवाज़ा नहीं है, जो जिस इमारत में बैठा वो उसी में रहेगा। ये हिंदू धर्म ऐसा है। अब देखिए, अगर ब्राह्मणों ने क्षत्रिय धर्म को सिर्फ ये कह दिया कि ये क्षत्रिय लड़ेंगे, युद्ध करेंगे, अब क्षत्रिय सारे मर गए और मरने के बाद देश गुलाम भी हो गया, मुसलमानों का गुलाम भी तो बना देश, इसी वजह से बना। अगर किसी और को अधिकार होता लड़ने का तो वो देश हमारा गुलाम नहीं बनता। तो ये इनका अपना मनुस्मृति अपने हिसाब से इन्होंने बनाया है और जो मनुस्मृति को ख़त्म की जो क्या है बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने भारतीय संविधान को बना करके वो मनुस्मृति को ख़त्म करके नया संविधान, भारतीय संविधान बना दिया गया।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।